नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सुरेंद्र पांडे और मैं आप सभी का अपने YouTube channel Codeviser में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम एक नई strategy को एक्सप्लोर करने जा रहे हैं। One of the favourite strategy है मेरी, मैंने इसको जम कर यूज़ किया है और आज के दिन मैं ये आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। थोड़े से डिसिप्लिन की ज़रूरत है, पेशेंस की ज़रूरत है। अगर आप ये दो चीज़ें अपने अंदर ले आए तो ये बहुत ही ज़्यादा profitable होने वाली है और मोस्टली आप यहाँ पर स्कैल्प प्लान कर सकते हैं। आप ऑप्शन बायर हो, सेलर हो, डज not matter, दोनों के अंदर ये परफेक्टली काम करेगी। तो चलिए स्क्रीन पे चलेंगे और समझेंगे कि मैं यहाँ पर कौन सी strategy की बात कर रहा हूँ, उसके क्या पैरामीटर्स है। हाँ, साथ में एक और चीज़ है, प्राइस एक्शन नहीं है यहाँ पर, कहीं ना कहीं मैं किसी इंडिकेटर का यूज़ करने जा रहा हूँ। तो चलिए आपका ज़्यादा समय नहीं लेंगे, डायरेक्टली चलेंगे strategy पर, किस तरीके से काम करती है, क्या इसके रूल्स हैं और किस तरीके से हम अपने इंट्राडे इस इंडिकेटर्स की मदद से प्लान कर सकते हैं। दोस्तों, strategy को स्टार्ट करने से पहले मैं यहाँ पर कुछ साइकोलॉजिकल पॉइंट क्लियर करना चाहूँगा और मुझे लगता है कि ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। जब बात होती है trading strategies की तो आपको इंटरनेट पे थाउजेंड ऑफ strategies मिल जाएंगी, बुक्स पे मिल जाएंगी, तरह तरह के पैरामीटर्स मिल जाएंगे जो कि बहुत profitable भी हैं और जब एज जब एक्सप्लेन किया जाता है तो बहुत profitable दिखते हैं, लेकिन जब आप उसको यूज़ करने जाते हैं वो profitable नहीं रहते। ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा इसलिए होता है कि कभी भी कोई strategy जब एक्सप्लेन की जाती है, सामने वाला बताता है, तो आप उसको पूरा ध्यान से नहीं सुनते। मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आज की वीडियो को बहुत ध्यान से सुनिएगा। हो सकता है कि आपके लिए ये एक बहुत बड़ा गेम चेंजिंग पैटर्न हो। मैं एक क्लेम तो नहीं कर रहा, लेकिन हो सकता है, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है कि आपको उसके बग्स को आइडेंटिफाई करना है और उसकी स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई करना है, बग को रिड्यूस करना है, स्ट्रेंथ को इंक्रीज करना है, बस इतना ही आपको काम करना है। और ये जब तक नहीं हो पाएगा जब तक कि आप किसी एक strategy पर फिक्स नहीं होते हैं। आप मल्टीपल strategies ट्राई करेंगे, आपके फेलियर होने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं। चांदनी चौक टू चाइना में एक डायलॉग भी है और ये ब्रूसली का भी फेमस डायलॉग है कि मुझे उस हज़ार किक से डर नहीं लगता जिसकी एक बार आपने प्रैक्टिस की हो, मुझे उस सिंगल किक से डर लगता है जिसकी हज़ार बार प्रैक्टिस की हो। मतलब ये है कि आपको दस सिस्टम को नहीं फॉलो करना है, आपको एक सिस्टम को फॉलो करना है, एक सिस्टम को पूरा घोल के पी लेना है, उसके सारे बग्स को फिक्स कर देना है और उसकी स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर देना है। मैंने पहले भी आपके साथ कई स्ट्रेटजियाँ शेयर की हैं, रिवर्सल trading strategy स्टाइल की बात कर ले तो दो स्ट्रेटजी मैंने आपके साथ शेयर की है, उसमें आपके रिजल्ट क्या होंगे खुद आप जानते होंगे, लेकिन अगर आप बात में करें मेरी तो हो सकता है कि कभी फेलियर हो, लेकिन मोस्टली टाइम वो profitable होती हैं। तो ऐसा नहीं है कि चीज़ें काम नहीं करती, चीज़ें काम करती हैं, बस क्या आपको उस चीज़ को अडॉप्ट करना आना चाहिए। ज़्यादा लेक्चर नहीं दूंगा, strategy के बारे में जानेंगे। जैसे कि मैंने कहा इंडिकेटर बेस्ड strategy है, कोई भी ट्रेंड लाइन, कोई पैटर्न वगैरह आपको फॉलो नहीं करना है। यहाँ पर एक इंडिकेटर को प्लॉट करना है और उसके हिसाब से ट्रेड अपना प्लान करना है। मैं आपको बताऊंगा कि किन किन रूल्स का आपने यहाँ पर ध्यान रखना है। सबसे पहले बात करते हैं कि इंडिकेटर का नाम क्या है। इसके लिए आपको Trading व्यू के प्लेटफॉर्म में जाना है और आप बी बी वी टाइप कर देंगे तो आपको bollinger band मिल जाएगा। जी हाँ, मैं यहाँ पर ऑप्शंस ट्रेडिंग में स्कैल्प की बात कर रहा हूँ, यानी 4 से 5 मिनट मैक्सिमम इतना बड़ा ही ट्रेड करना है। अगर बहुत ज़्यादा हो चला गया तो 10 मिनट से ज़्यादा नहीं। स्कैल्पर माइंडसेट के साथ आप यहाँ पर आएँ। अगर आप ऑप्शंस बाई में ट्राई करेंगे तो भी ये परफेक्टली काम करेगी, अगर आप ऑप्शन सेल में काम करेंगे तो भी ये परफेक्टली काम करेगी। 5 मिनट का टाइम फ्रेम रखना है और bollinger band को प्लॉट करना है। bollinger band को प्लॉट करने के बाद आपको इसकी सेटिंग को देखना है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर एक ऑरेंज लाइन है, मैं इसको रेड लाइन में कन्वर्ट कर देता हूँ और इसकी थिकनेस को थोड़ा सा इंक्रीज करता हूँ। आपको पता चल जाएगा कि ये जो लाइन है बेसिस लाइन, वो आपकी यहाँ बीच में ट्रैवल कर रही है और ये एक टाइप का मूविंग एवरेज है जिसको या जिसकी लेंथ यहाँ पर 20 है। जब आप 5 मिनट का चार्ट यूज़ करते हैं और 20 लेंथ मूविंग एवरेज यूज़ करते हैं तो मोस्टली क्या बताता है वो लास्ट 100 मिनट का एवरेज प्राइस। इससे एक आइडिया लगता है कि बाज़ार का ट्रेंड क्या है। सबसे पहले इसकी सेटिंग को चेंज करके आपको कर देना है 21, सोर्स क्लोज रहेगा, स्टैंडर्ड डिविएशन 2, ऑफसेट 0 और इसको आपने ओके कर देना है। ठीक है, इतना समझ में आ गया। लेकिन चार्ट में ये ऊपर की दो लाइनें क्या है भाई, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि ये आपको बताते हैं कि बाज़ार में वॉलेटिलिटी कितनी है, यानी ऊपर कितना जा सकता है और नीचे कितना जा सकता है, और इसको हम अपर और लोअर लाइन कहते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर खींच देता हूँ, जहाँ पर आपका bollinger band स्क्वीज हो गया है, बिल्कुल एक नैरो रेंज में चला गया है, आपको क्लियर आइडिया हो जाएगा कि यहाँ जब ये दोनों, मैं एक मिनट दीजिएगा, थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा और इसको कंफ्यूजन को दूर करने का सबसे बढ़िया तरीका है कि पहले हमें चार्ट को डिसेबल कर दिया। अब आप सिर्फ बॉलिंजर बैंड को देखें, इस पीरियड से यहाँ करीब ग्यारह बज के पंद्रह मिनट से इसकी लेंथ कितनी हो गई अपर और लोअर लाइन की, वो एकदम रेंज के अंदर चली गई। इसका एक क्लियर मतलब है कि यहाँ पर संभावना है कि बाज़ार एक रेंज के अंदर रहेगा। अगर इसका डिवीजन लेंथ बड़ा होगा तो जाहिर बात है कि बाज़ार यहाँ तक ऊपर जा सकता है और यहाँ तक नीचे जा सकता है। सिर्फ समझिए कि बॉलिंजर बैंड को आसान भाषा में, मैं कोई किताबी ज्ञान यहाँ पे नहीं देने वाला कि ये बॉलिंजर बैंड ऐसे देखो वैसे देखो, आप आसान भाषा में देखिए तो आपको पता चलेगा कि बाज़ार कब रेंज के अंदर है। सबसे पहले तो बॉलिंजर बैंड ये बताता है, फिर उसके बाद बाज़ार में जब वॉलेटिलिटी आती है तो फिर वो बताता है कि बाज़ार कितना ऊपर और कितना नीचे जा सकता है। जब आप ये समझ लेते हैं चीज़ें आसान हो जाती हैं। कैसे, इसको भी हम यहाँ पर एक्सप्लोर करेंगे। होप आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा कि बॉलिंजर बैंड को देखने का तरीका क्या है, एक्चुअली ये एक्सप्लेन क्या करता है। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब कैंडल्स को हम यूज़ करना चालू करते हैं और बात करते हैं स्ट्रैटेजी की। सबसे पहले तो आपको ध्यान रखना है कि कौन से पॉइंट पर, ठीक है, कौन से पॉइंट पर कैंडल आपकी तो अपर बैंड के ऊपर क्लोज हो या लोअर बैंड के नीचे क्लोज हो। अगर हम यहाँ पे देखें तो अपर बैंड के अंदर ही क्लोज हुई है तो हमारा पैरामीटर यहाँ नहीं फिट बैठता। लेकिन अगर वो लोअर बैंड के नीचे क्लोज होती है और उसकी second candle, first and second candle दोनों में से भी कोई भी कैंडल अप साइड अगर ब्रेक करती है तो हम यहाँ से एक लॉन्ग को प्लान करेंगे फॉर द रिवर्सल ट्रेडर। ये हमारा एंट्री पॉइंट रहेगा and this is our stop loss. अगर देखें तो 48,734 पे लॉन्ग बना था देन और 48,680 का स्टॉप लॉस, यानी करीब 54 पॉइंट का stop loss, first target band का हाई, ठीक है। और उसके बाद आप इसको ट्रेल भी कर सकते हैं। अगर प्राइस मीडियन लाइन के ऊपर कंटिन्यू चल रहा है तो आप उसको ट्रेल कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ ये समझ लीजिए, आपको मैंने एंट्री एक्सप्लेन की और उसके बाद मैं आपको यहाँ पर टारगेट के बारे में बता रहा हूँ कि टारगेट को निकालने का सबसे बढ़िया तरीका है बॉलिंजर बैंड में, या तो आप स्कैल्प करके निकल जाएं, अगर आपको होल्ड करना है तो कुछ क्वांटिटी यानी मैक्सिमम क्वांटिटी 2/3 यहाँ पे बुक करते हैं और 1/3 को मीडियम लाइन के स्टॉप लॉस के साथ फॉलो कर लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो बैंड का क्या हुआ, मुंह खुलने लगा और इस चीज़ को जब बैंड के ऊपर प्राइस खुलता है और कंटिन्यू उसके ऊपर खुलना यानी ट्रेड करना चालू रखता है तो इसको हम कहते हैं वॉकिंग ऑन द बैंड। इसका मतलब है कि बहुत अच्छा मोमेंटम है, बहुत अच्छी स्मूथ रन आएगी और इसको आप यहाँ पर होल्ड कर सकते हैं, ऑप्शंस में आपको पैसा मिल जाएगा। फिर देखिए बैंड के ऊपर कंटिन्यू चल रहा है, हर एक कैंडल प्रीवियस कैंडल के ऊपर क्लोज हो रही है, बैंड के ऊपर प्राइस है और यहाँ पर फिर से आपको बैंड के नीचे ट्रेड करता हुआ मिला। यानी मेरे कहने का मतलब है कि अगर बैंड से कोई भी रिजेक्शन आता है, फर्स्ट कैंडल प्रीवियस कैंडल को ब्रेक कर देती है या second candle previous second candle को ब्रेक कर देती है, तो आप यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन को भी कंसीडर कर सकते हैं। होप चीज़ें आपको यहाँ पर क्लियर हो रही होगी। दो एग्जांपल्स मैंने आपको अभी दिखाए। अब थोड़ा सा बैक टेस्ट करते हैं। एक चीज़ों में हम खुश नहीं रहेंगे और हमें ध्यान देना होगा। सबसे पहले इसके बग्स भी ध्यान देते रहिएगा। बैंड के ऊपर नहीं हुआ, ठीक है, यहाँ पर भी बैंड के ऊपर नहीं है, बैंड के ऊपर पूरा कैंडल क्लोज होना चाहिए, जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है, यहाँ ऐसा नहीं हुआ, यहाँ पर ऐसा हुआ, ये रिवर्सल ट्रेड प्लान किया, यहाँ मिला और हमने ये रिवर्सल ट्रेड प्लान किया। अब ज़रा ध्यान दीजिएगा, इस जगह पर बैंड के नीचे कैंडल क्लोज हुई, ठीक है, फर्स्ट कैंडल और सेकेंड कैंडल नहीं ब्रेक हुआ इसका हाई, तो इसको हम कंसीडर बिल्कुल नहीं करेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्लोज हुआ, इसके ऊपर क्लोज नहीं हुआ तो ये भी कंसीडर नहीं होगी। ये हुआ सेकेंड कैंडल ने इसका ऊपर क्लोज किया और यहाँ पर हमने एक रिवर्सल ट्रेड प्लान किया जिसके स्टॉप लॉस हमारे हिट हो गए। लेकिन अगर स्टॉप लॉस हिट हो गया है, नीचे लो मार दिया है, तो जाहिर बात है कि हम यहाँ पर एक रिवर्सल ट्रेड प्लान कर सकें। लेकिन ये स्ट्रेटजी इस पर बेस नहीं है, ये एक रिवर्सल बेस स्ट्रेटजी है। ट्रेंड बेस्ड स्ट्रेटजी को फॉलो करना बहुत ईजी है कि हाँ ब्रेकआउट हो गया उसको आप ट्रेड कर सकते हैं। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं रिवर्सल ट्रेड स्ट्रेटजी की और उसके हिसाब से हमारे एक स्टॉप लॉस यहाँ पर हिट हो गए हैं, ठीक है, नो डाउट यहाँ स्टॉप लॉस हिट हुआ है। अब हम और थोड़ा सा आगे ले चलते हैं और इसके बाद यहाँ हमें कोई ट्रेड नहीं मिला, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बैंड के ऊपर प्राइस गया, ठीक है, और सेकंड कैंडल ने इसका लो ब्रेक कर दिया। यहाँ 920 को भी एक बहुत बढ़िया ट्रेड मिला। सेकेंड ट्रेड है, यहाँ पर बैंड के नीचे क्लोज हुआ, इस कैंडल ने ऊपर की तरफ क्लोजिंग करने की चालू की, लेकिन फिर भी इसका हाई बहुत ऊपर है, ब्रेक नहीं हुआ। सेकेंड कैंडल तक तो ब्रेक हो जाना चाहिए, नहीं मिला हमको, तो यहाँ पे कोई ट्रेड नहीं बना। अब आप यहाँ पर देखें, बैंड के ऊपर प्राइस रहा और उसके बाद ये क्लोजिंग आपको यहाँ मिल गई। इसका लो ट्रेड बनाया, इसके ऊपर स्टॉप लॉस रखा और यहाँ पर भी आपको एक स्मूथ रन मिल जाएगा, ठीक है। इस जगह पर हमें वो चीज़ देखने को नहीं मिल रही है। फिर यहाँ पर हमें बैंड के ऊपर प्राइस मिला, लेकिन उसके बाद प्राइस स्टक कर गया, तो यहाँ पर भी फॉलो नहीं करेंगे, आपको बहुत ज़्यादा ट्रेड नहीं मिलेंगे। बाज़ार एक रेंज के अंदर रहेगा तो आपको बैंड खुद ही बता रहा है कि मैं रेंज के अंदर रहूँ। यहाँ पर अगर आप इस चीज़ को अप्लाई भी करेंगे तो आपको बेनिफिट नहीं होगा क्योंकि आपको मुँह भी छोटा मिलेगा, बहुत छोटा, ठीक है। लेकिन अगर बैंड खुला हुआ है, इसका मुंह खुला हुआ है, बड़ा है, ये वॉलेटाइल है, तो फिर आपको यहाँ पर बहुत अच्छी ट्रेड मिलेगी। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, कंटिन्यू नीचे लोअर लोज मारता रहा, हाई ब्रेक कर गया, एक ट्रेड प्लान करेंगे, अगले दिन फिर से आपको गैप अप मिला, ठीक है। यहाँ पर ध्यान दीजिए, बैंड के ऊपर गया, नेक्स्ट कैंडल ने नीचे लो तोड़ा और पूरा का पूरा मूव मिला। यानी हम बात कर रहे हैं लो रिस्क हाई रिवार्ड। आप चीज़ों को समझिए, रिलेट करना चालू करिए। हर एक चीज़ के अलग अलग पैरामीटर्स होते हैं। आप कंटिन्यू ट्रेड ढूंढने जाएंगे, ठीक है, तो वो अलग तरीके से काम करेगा। आप रिवर्सल ट्रेड ढूंढने जाएंगे तो अलग तरीके से काम करेगा। हम यहाँ पर रिवर्सल ट्रेड के बारे में बात कर रहे हैं, तो इसके बग्स भी देखते जाइए और इसकी स्ट्रेंथ भी देखते जाइए। इसके बग्स हैं कि यहाँ पर कभी-कभी स्टॉप लॉस हिट होंगे, लेकिन इसकी स्ट्रेंथ है कि ये आपको बहुत बड़े-बड़े ट्रेड देगा। अब इस जगह पे ध्यान दीजिएगा, बैंड के ऊपर खुला लेकिन लोन नहीं ब्रेक हुआ, तो क्या इस ट्रेड को कंसीडर करेंगे? बिल्कुल नहीं करेंगे। फिर हमें चाहिए क्या? हमें चाहिए अपना पैरामीटर, ठीक है। ये बैंड के नीचे क्लोज हुआ और इस कैंडल में भी हमें कोई खास मूवमेंट नहीं देखने को मिली। ध्यान दीजिएगा, यहाँ बैंड के नीचे क्लोज हुआ और यहाँ फिर से हमें एक हाई ब्रेक होते हुए दिखा। फिर से आप ये ट्रेड कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, इस बाज़ार में बहुत ज़बरदस्त काम करेगी। यहाँ पे देख लीजिए आप, ब्रेक हुआ, उसके बाद नीचे और पूरा डाउन, देख रहे हैं। कहीं पे क्वेश्चन हो बताइए। ये देखिए, लेकिन इस कैंडल का हाई, यानी कहने का मतलब है जिस कैंडल जो कंटिन्यू चलती चली जा रही है, अगर कोई हॉल्ट लगे तो वहाँ हॉल्ट नहीं चाहिए, वहाँ चाहिए कि जो कैंडल बैंड के नीचे क्लोज हो रही है उसका हाई ब्रेक होना चाहिए। यहाँ देखेंगे तो कहीं साइन भी नहीं है, यहाँ भी साइन नहीं है, यहाँ भी साइन नहीं है, यहाँ साइन है लेकिन कंफर्मेशन नहीं मिला क्योंकि प्रीवियस कैंडल का हाई ब्रेक नहीं हुआ, ठीक है। और आपको यहाँ पे देखें तो ये तो अगले दिन गैप अप ही खुल गया। यहाँ देखिए बैंड के ऊपर क्लोज हुआ, नेक्स्ट कैंडल नीचे गई और आपको एक छोटा सा ट्रेड मिला। यहाँ देख लीजिए बैंड के नीचे क्लोज हुआ, नेक्स्ट सेकंड कैंडल ऊपर गई, यहाँ आपको एक स्कैल्प मिला। और साइज, बैंड की साइज के हिसाब से आपको टारगेट भी पता चलते चले जा रहे हैं। यहाँ देख लीजिए कंटिन्यू बैंड के ऊपर चलता चला जा रहा था, पर यहाँ एक निगेटिव कैंडल मिली और सेकंड लास्ट कैंडल ने इसके लो को ब्रेक कर दिया। आप यहाँ पर भी एक ट्रेड प्लान कर सकते हो, यहाँ पर भी आपको एक अच्छा मोमेंटम मिल जाएगा। तो bollinger bands में ट्रेड करने का जो तरीका है वो यही है। अगर आप इसको थोड़ा सा स्ट्रिक्टली यूज़ करेंगे, खासकर ऑप्शंस की चार्ट में लगा के ट्रेड करेंगे, तो आपको क्लियर पता चलेगा कि when to buy and when to sell.
ऑप्शन चार्ट में भी ये बहुत अच्छा काम करता है, लेकिन वहाँ पर हमें ऑप्शन सेलर बनना पड़ता है। क्यों? क्योंकि जब ऑप्शन के ऊपर, बैंड के ऊपर टच करता है, उसका लो टूट जाता है, तो वहाँ रिस्क टू रिवार्ड बहुत अच्छा मिल जाता है, हमें पता चल जाता है कि यहाँ पे एक अच्छा रिवर्सल आने वाला है। मैंने ट्राई किया है लेकिन सेटिस्फेक्शन नहीं है। मैं इसे और अच्छे तरीके से बता सकता हूँ, लेकिन दिन बहुत हेक्टिक गया है। मैं सोच रहा हूँ उसको डिलीवरी कर दूँ। अगर आपको कोई भी डाउट होगा पूछिएगा, मैं एक लाइव सेशन कंडक्ट करूँगा, यानी यूट्यूब पर लाइव आऊँगा और उसमें इस स्ट्रेटजी के बारे में फिर से बात कर लेंगे। तो होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, पूरा समझ में आया होगा। अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।